हेलो दोस्तों, मैं सचिन, आपका मैथ्स टीचर, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर। उम्मीद है आपको हमारी Vedic math की ट्रिक्स जो हैं वो पसंद आ रही होंगी। लास्ट वीडियो में हमने डिवीज़न की ट्रिक सीखी थी, किस तरह से आप नंबर्स को डिवाइड कर सकते हैं अप्रॉक्सीमेशन में। उसी तरीके से आज हम सीखेंगे how to find the square of any number. किसी भी नंबर का आप Square किस तरीके से जल्दी से जल्दी फाइंड कर सकते हैं, वो आज हम इस वीडियो में देखेंगे। उसके लिए सबसे पहली बेसिक चीज़ जो आप करना, आपको करना क्या पड़ेगा, आपको कम से कम एक से लेकर तीस तक, एटलीस्ट कम से कम तीस तक आपको Square लर्न होने चाहिए। कम से कम तीस तक, नहीं भी लर्न है तो भी कोई बात नहीं, आपके पास ट्रिक होगी निकालने की। लेकिन अगर आपको तीस तक Square लर्न है तो आपको पेपर में इतनी प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि डायरेक्ट यहाँ पर Square आते हैं। लेकिन अगर कोई बड़ा नंबर आ जाए जिसका आपको Square फाइंड करना है, वो कैसे आप फाइंड करेंगे, उसकी ट्रिक आज हम इस वीडियो में सीखेंगे। तो किस तरह से आप Square को, किसी भी नंबर के Square को, चाहे वो एक डिजिट का नंबर हो या फिर दो डिजिट का नंबर हो, थ्री डिजिट्स का नंबर हो, फोर डिजिट का नंबर हो, कोई भी नंबर हो, उसको कैसे आप Square फाइंड कर सकते हैं, वो आज हम इस वीडियो में देखेंगे। सबसे पहले आपके पास अगर मैं देखूं तो जैसे छोटा सा एग्जांपल हम लेते हैं, जैसे मान लीजिए हम निकालते हैं किसका, 27 का Square निकालते हैं। तो अगर हम 27 का Square निकालते हैं तो फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले आपको काम क्या करना है, इसको दो पार्ट्स में डिवाइड करना है, इसके दो पेयर बनाने हैं। तो हमने यहाँ पर इसके दो पेयर बना दिए इस तरीके से। अब हमारे पास यहाँ पर हमें तीन नंबर दिखाई दे रहे हैं, दो, सात और दो। ये तीन नंबर हमें दिखाई दे रहे हैं, इन तीनों को हम मल्टीप्लाई करेंगे। तो two multiply by seven multiply by two, जितने नंबर आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, जितने डिजिट्स आपको दिखाई दे रहे हैं, उसको हिसाब से आपको इस तरह से मल्टीप्लाई कर देना। जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास आएगा अट्ठाईस। अट्ठाईस ये आपका पहला स्टेप होगा जब आप इन तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, इस जो आपने पेयर बनाए हैं, इस टू का Square निकाल के नीचे यहाँ पर लिखना है इसके, तो टू का Square होता है जीरो फोर। उसी तरह से जब आप सात का Square निकालेंगे तो सात का Square होता है फोर्टी नाइन। आपको इसके साइड साथ में ही लिख देना है, पेयर अलग हैं, लेकिन टू का Square निकाला तो जीरो फोर और सेवन का Square निकाला तो आपके पास कितना आया, फोर्टी नाइन आया। इसके बाद आपको क्या करना है कि लास्ट डिजिट को आपको यहाँ पर छोड़ देना है, लास्ट डिजिट को नहीं, आपको यहाँ पर इसको आपको छोड़ना पड़ेगा यहाँ पर। और ये जो हमने अट्ठाईस निकाला था, इस अट्ठाईस को आप उठा के लाएंगे और बैक साइड से लिखना शुरू करेंगे और इसको इस तरीके से लिख के इसमें ऐड कर देंगे। मतलब ये अट्ठाईस आएगा यहाँ पर, लास्ट डिजिट को आपको छोड़ देना है और ये अट्ठाईस जो है वो इस लास्ट डिजिट को छोड़ के बैक साइड से लिखना शुरू करना है, अट्ठा आठ और दो और ऐड कर देना। तो नौ यहाँ पर आ जाएगा, आठ और चार कितना होता है, बारह होता है, एक हासिल चला कैरी चला गया, चार दो छः और एक कितना हुआ सात। तो सत्ताईस, इसका जो सत्ताईस का Square हुआ वो कितना हुआ आपके पास सात सौ उनतीस, जो कि हमारे पास यहाँ पर लिखा हुआ है सात सौ उनतीस। तो इस तरीके से आप टू डिजिट का Square निकाल सकते हैं। एक एग्जाम्पल और लेते हैं, जैसे मान लीजिए हमें Square निकालना है, थोड़ा बड़ा नंबर लेते हैं, जैसे हम एटी नाइन का Square निकालते हैं। एटी नाइन का Square निकालोगे तो आप इसको दो पार्ट में ब्रेक करोगे, इसको दो पार्ट में ब्रेक करने के बाद आप इसे मल्टीप्लाई करोगे, यानी कि यहाँ पर आपके जितने भी डिजिट हैं उसको मल्टीप्लाई करोगे, आठ multiply by nine multiply by two. तो आठ multiply by nine multiply by two करोगे तो आपके पास आएगा सोलह, सोलह इंटू में नौ, सिक्स नाइन ज़ा फिफ्टी फोर, नौ और पाँच कितना एक सौ चौवालीस आ जाएगा, ठीक है ना। इसको मल्टीप्लाई करोगे तो एक सौ चौवालीस आएगा। फिर आप आठ का Square निकालोगे, आठ का Square होता है आपके पास चौंसठ, नौ का Square होता है आपके पास कितना, इक्यासी। आखिरी अंक को छोड़ देना है, लास्ट डिजिट को आपको छोड़ देना, और जो ये आपके पास 144 है इसे उठा के आप इसके नीचे लेके आओगे और लास्ट पीछे से यानी कि बैक साइड से लिखना शुरू करोगे चार चार एक, तो ये आ जाएगा एक आठ चार बारह, एक चार चार आठ और एक नौ और छः और एक कितना हो गया सात। तो ये थी हमारे पास टू डिजिट की Square, यानी कि सात नौ दो एक, एक इसका Square होगा एट्टी नाइन का। तो इस तरीके से आप टू डिजिट का Square निकाल सकते हो। अब हम बात करते हैं थ्री डिजिट के Square की कि आप थ्री डिजिट में अगर आपके पास नंबर आ जाए तो उसका Square आप किस तरीके से फाइंड कर सकते हो। तो अगर आपके पास थ्री डिजिट का कोई नंबर आ जाए या फिर चार डिजिट का भी नंबर आ जाए तो कैसे उसको फाइंड करना है वो इंपॉर्टेंट है। जैसे मान लीजिए अगर आपके पास मैं कह दूं कि आपके पास 124 का Square ना आपको निकालना है, किसका, 124 का Square, ये तीन डिजिट यानी कि तीन अंकों का है। तो अगर आपको 124 का Square निकालना है तो अब ये डिपेंड करता है कि आप पेयर कैसे बनाते हो, क्योंकि यहाँ तो दो नंबर थे तो हमने पेयर सिंपल बना दिया कि आठ को अलग कर दिया, नौ को अलग कर दिया। यहाँ पर पेयर डिपेंड करता है कि आप पेयर किस हिसाब से बनाते हैं। अगर आप पेयर यहाँ पर बनाएंगे ऐसे करके, इन दोनों को अलग करेंगे, 24 को अलग करा, एक को अलग करा, तब आपको लास्ट में टू डिजिट छोड़ने पड़ेंगे यहाँ पर। अगर आप एक पेयर ये बनता है या फिर आप पेयर इस तरह से बना सकते हैं कि 12 को अलग कर दिया और 4 को हमने अलग कर दिया, मतलब 12 नंबर अलग करा, 4 नंबर अलग करा। फिर से यहाँ पर तीन नंबर दिखाई दे रहे हैं, 12, एक नंबर हमारे पास 4 और पावर में क्या है 2। इसको मल्टीप्लाई करेंगे, बारह चौका अड़तालीस, अड़तालीस इंटू में दो कितना होता है छियानवे, यानी कि 96 आ जाएगा। इसके बाद आप क्या करेंगे, 12 का Square आपको पता होना चाहिए, 12 का Square होता है 144, 12 का Square हमने यहाँ पर लिखा है 144। इसी तरीके से 4 का Square लिखेंगे, 4 का Square होता है आपके पास 16। आखिरी अंक को आपने छोड़ देना है, ये वाला अंक आपके पास ब्लैंक रहेगा और ये 96 आप उठा के लाएंगे और लास्ट पीछे बैक साइड से लिखना शुरू करेंगे, यानी कि 6 और 9 यहाँ पर लिखेंगे, इसको ऐड कर देंगे तो ये आ जाएगा 6 7 9 और 4 13, एक कैरी चला जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा 5 और 1, यानी कि पंद्रह हज़ार तीन सौ छिहत्तर एक इसका Square होता है, 124 का Square होता है। ये है आपके पास टू डिजिट नंबर, यहाँ पर Square था। अब यहाँ पर आपको एक गौर करने वाली बात यह है कि यहाँ पर 9 था तो 81 आ रहा था, दो अंक आ रहे थे, यहाँ पर 4 था तो यहाँ पर 16 आ रहा था, दो अंक आ रहे थे। कई बार यहाँ पर एक सौ, एक सौ बाईस का मिल जाएगा या फिर 123 का मिल जाएगा, उस केस में आप क्या करोगे? अगर मैं कह दूं कि मेरे को 123 का Square निकालना है, या हम थोड़ा सा बड़ा नंबर और ले लेते हैं कि मान लीजिए हमें Square निकालना है, आ, हम निकालते हैं Square 143 का, 143 का Square निकालते हैं। अगर आप 143 का Square निकालेंगे तो फिर से आपको इसको दो पार्ट में ब्रेक करना पड़ेगा। आप इस तरह से ब्रेक कर सकते हैं। यहाँ पर फिर से आपको तीन नंबर दिखाई दे रहे हैं, 14 multiply by 3 multiply by 2, तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन दूनी छः, छः चौके चौबीस और ये चौरासी हो जाएगा आपके पास 84। फिर आपको क्या करना है, 14 का Square करके लिखना है। 14 का Square होता है आपके पास कितना, एक सौ छियानवे होता है, और 3 का Square होता है 9। ध्यान रखिएगा ये सिंगल डिजिट नंबर आता है आपके पास, 2 का, 3 का या फिर 1 का, इनमें से कोई भी लास्ट में नंबर दिख जाए, ये हमेशा सिंगल डिजिट नंबर देते हैं। तो हम क्या करते हैं, इनके साथ हम 0 लगा लेंगे, यानी कि 3 का Square करोगे तो आपके पास आएगा 0 9।
फिर वही आखिरी लास्ट वही लास्ट डिजिट को आपने छोड़ देना और 84 आप यहाँ से उठा के लाओगे और लास्ट पीछे से लिखना शुरू करोगे तो चार पहले लिखा, फिर आठ लिखा, इसको आप क्या कर दोगे, ऐड कर दोगे। तो ये आ जाएगा नौ, चार, आठ छः कितना होता है चौदह, एक कैरी चला गया, नौ एक दस और यहाँ पर आ जाए हासिल, यानी कि बीस हज़ार या फिर twenty thousand four hundred and forty nine. ये क्या होता है आपके पास टू डिजिट या फिर थ्री डिजिट का Square की ट्रिक होती है। इस तरीके से अगर आप चार नंबर की ट्रिक भी अगर आप देखना चाहेंगे तो वो हम उसे आपको ना नेक्स्ट डिजिट नेक्स्ट वीडियो जो होगी उसमें आपको बताएंगे कि चार नंबर या फिर पाँच नंबर की किस तरह से आप ट्रिक निकाल सकते हैं। Square कितने भी नंबर आ जाएं उसकी Square ट्रिक किस तरीके से आप फाइनली और फास्ट वे में आप कैलकुलेट कर पाएंगे वो हम आपको अगली वीडियो में दिखाएंगे। उम्मीद है आपको ये Square निकालने की ट्रिक पसंद आई होगी। इसी तरह की और Vedic math की ट्रिक्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। अभी के लिए इतना ही। Thank you, thank you very much.